प्यारे विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम देखेंगे आधुनिक भारतीय कला। अब प्रश्न ये है कि आधुनिक भारतीय कला क्या है, किन चित्रकारों का योगदान है, आधुनिक भारतीय कला के अंतर्गत किस प्रकार का कार्य हुआ है। तो इसको जब देखने का प्रयास करते हैं तो हम सबसे पहले तो जाते हैं जो पिछले अध्याय में हमने पढ़ा था, कंपनी शैली और इसके अलावा बंगाल शैली, राष्ट्रवाद और राजा रवि वर्मा। जब हमने इसका अध्ययन किया था तो हमें सबसे पहले तो पता चलता है कि अंग्रेजों ने, क्योंकि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है और यूरोपीय जो भारत में आते हैं उनको ये लगता है कि भारत में जो कला है उसका आनंद नहीं लिया जाता, कला का रस नहीं लिया जाता, कला की सुंदरता से भारतीय लोग परिचित नहीं हैं। और इसीलिए उन्होंने कहा कि इसके अलावा यह तो नहीं है, लेकिन इसका प्रशिक्षण भी नहीं दिया जाता है और इंद्रिय संवेदना भी नहीं है। यह सोचकर यूरोपीय का जो आए थे उन्होंने भारत में एक ऐसी शैली जो कि यूरोपीय अकादमिक शैली है, उसके आधार पर कई कला विद्यालयों की स्थापना का प्रयास किया, जिसमें आरंभिक जो है लाहौर, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास। लाहौर और कलकत्ता, कलकत्ता को वर्तमान में कोलकाता कहा जाता है, बॉम्बे को मुंबई कहा जाता है और मद्रास को चेन्नई कहा जाता है। तो लाहौर, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में कला विद्यालयों की स्थापना की गई। इन विद्यालयों में अकादमिक शैली और प्रकृतिवाद को बढ़ावा मिला और इसके अलावा यूरोपीय जो बाजार है उसकी डिमांड के अनुसार काम किया जाने लगा। अब इसी के समकक्ष एक और शैली जिसे हम बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट कहते हैं, मतलब कि कला की बंगाल शैली, बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट कहते हैं, का उदय होता है और अवनींद्रनाथ टैगोर, ई बी हेवेल जैसे कला आलोचक भारतीय कला और भारतीय परंपरागत कला की विशेषताओं को समझते हैं। साथ ही भारतीय कलाकारों को भारतीय कला के आधार पर या भारतीय कला को अपना ध्येय बनाने के लिए कहते हैं।
इसी क्रम में भारत में जो राष्ट्रवाद फैला, वह राष्ट्रवाद भी देखा जाता है जिसे सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के नाम से जानते हैं। इसके अतिरिक्त 1919 में रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा शांति निकेतन में कला भवन की स्थापना की गई। यह अपने आप में भारत में कला को सामने लाने का सार्थक प्रयास था। यह भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कला विद्यालय था। अब ऐसे में न केवल इतने प्रयास हुए, बल्कि 1922 में भारत में बोहोस कला प्रदर्शनी लगाई गई, जिसमें क्ले कांडिस्की जैसे कलाकार जो है तो उनकी कलाकृतियों का यहाँ पर प्रदर्शनी की गई, जिसको हमने पिछले अध्याय में भी पढ़ा था। इसके अतिरिक्त गगनेंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर जैसे कलाकारों ने गगनवाद, अभिव्यंजनावाद जैसे वादों की ओर आकर्षित हुए और यथार्थवाद को त्याग कर अमूर्त कला की ओर आए। अब ऐसे में यहाँ पर एक मत भी दिया गया है कि कला को दुनिया की नकल करने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि रूपों, रेखाओं और रंगों के प्रयोग से अपनी स्वयं की दुनिया का सृजन करना चाहिए। गगनेंद्र नाथ टैगोर गणवाद से भी जुड़े हुए हैं, लेकिन इनका गणवाद पाब्लो पिकासो के गणवाद से काफी अलग है। इसके अतिरिक्त रविंद्रनाथ टैगोर का नाम आता है, जिन्होंने जीवन के सातवें दशक में, मतलब साठ साल से भी अधिक की उम्र में कलाकृतियों का निर्माण करना शुरू किया। अब ऐसे में जब गगनेंद्रनाथ टैगोर के गणवादी तत्वों की बात करते हैं तो उन्होंने ऊर्ध्वाधार, क्षैतिज और तिरछी रेखाओं का प्रयोग कर अपने रहस्यमय विशाल कक्षों और कमरों के निर्माण का कार्य किया है और ज्यामितीय आकृतियों का प्रयोग करके आकार बनाए हैं। यह ज्यामितीय आकार न केवल यहाँ पर गगनेंद्रनाथ टैगोर के यहाँ मिलते हैं, बल्कि पिकासो के भी मिलते हैं, लेकिन दोनों ही सर्वथा भिन्न हैं। रविंद्रनाथ टैगोर, जैसा कि मैं कह चुका हूँ, जीवन के सातवें दशक में, अर्थात कि साठ साल से अधिक उम्र में उन्होंने चित्रण कार्य प्रारंभ किया। तो किस प्रकार से किया? जब वो कुछ कविताएँ लिखते थे तो उसमें उनसे गलतियाँ हो जाती थी, उसी को काट छाट करके डूडल बनाते थे और इस प्रकार सुलेख की एक विशेष शैली विकसित की जो चित्रों के रूप में भी सामने आती है। यहाँ पर एक चित्र दिखाई दे रहा है। अब ऐसे में उनकी जो कविताएँ हैं उसमें ही चेहरे और चित्र दिखाई देते हैं, भूदृश्य दिखाई देते हैं और उन्होंने काले, पीले, गेरू, लाल, भूरे रंगों तक ही चित्रण कार्य करने का प्रयास किया है। इस प्रकार रविंद्रनाथ टैगोर के चित्र भी आकर्षक बन पड़े हैं। यदि हम बंगाल स्कूल की बात करते हैं तो वह भारतीय चित्रण की जो तकनीक है उसमें अजंता, मुगल, पहाड़ी, राजस्थानी जैसी शैलियाँ है उनसे प्रभावित था और यह हम जो चित्रण कार्य हुआ है उसमें देख सकते हैं। नंदलाल बोस 1921-22 में ललित कला संस्थान कला भवन शांति निकेतन से जुड़े और जो राष्ट्रीयवाद की भावना है, राष्ट्रीयता की भावना है, राष्ट्रवाद की भावना है, उसको आगे बढ़ाने का कार्य किया। नंदलाल के बोस के जो शिष्य है, नंदलाल बोस के शिष्य विनोद बिहारी मुखर्जी और राम किंकर बेज, इन्होंने प्रकृति, स्केच जैसी जो बातें हैं उसकी ओर विशेष ध्यान दिया और ऐसे में बहुत ही आकर्षक चित्र बनाए हैं और इन्होंने शांति निकेतन के आसपास के क्षेत्र में या बाहरी क्षेत्र में रहने वाली संथाल फैमिली को भी अपने चित्रों का विषय बनाया है, अपनी मूर्तियों का विषय बनाया है। जैसा कि हम हमेशा पढ़ते हुए देखते हैं कि राम किंकर बेज की संथाल फैमिली एक प्रसिद्ध कृति है जो सीमेंट और कंक्रीट में बनी हुई है। इसके अतिरिक्त यदि हम बात करते हैं तो रामायण और महाभारत जैसी काव्यों पर चित्रण हमेशा से भारत में होता रहा है और यही चित्रण यहाँ पर भी देखने को मिलता है। और विनोद बिहारी मुखर्जी ने रामायण और महाभारत जैसे प्रसिद्ध महाकाव्यों पर चित्र बनाए हैं तथा इसके अतिरिक्त मध्यकालीन संतों के जीवन को भी चित्रित किया है। इसी क्रम में शांति निकेतन में हिंदी भवन की दीवार पर मध्यकालीन संत नामक एक भित्ति चित्र देखा जा सकता है, जिसमें तुलसीदास, कबीर और अन्य लोगों के जीवन को दर्शाया गया है।
इसके अतिरिक्त पहले ही बता चुका हूँ राम किंकर बेज, जिन्होंने संथाल फैमिली, संथाल परिवार नामक एक मूर्ति का निर्माण किया है, जो कला भवन परिसर शांति निकेतन में देखी जा सकती है, जिसमें धातु के ढांचे मतलब आर्मेचर के ऊपर सीमेंट और गिट्टी के मिश्रण मतलब कि कंक्रीट से इस मूर्ति का निर्माण किया है। इसके अतिरिक्त एक और कलाकार यहाँ पे महत्वपूर्ण है, जिनका नाम है डी पी राय चौधरी, देवी प्रसाद राय चौधरी, जो मूर्तिकार है और उनकी बनाई कृति श्रम की विजय, ट्रम्फ ऑफ लेबर, श्रम की विजय जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं ट्रम्फ ऑफ लेबर, जो कि श्रमिक मजदूरों की जो जीवन है उसको बताती है। ऐसे में हम देख रहे हैं तो हमको समझ में आता है कि विनोद बिहारी मुखर्जी, राम किंकर बेज, जामिनी राय, क्योंकि जामिनी राय पर हमने पिछले पाठ में पढ़ा था, तो ऐसे अनेक कलाकार हैं जो यहाँ पर महत्वपूर्ण हैं। यामिनी राय ने ग्रामीण लोक कला या जो हम फोक आर्ट कहते हैं, पटुआ कला आदि को समझा और आधार बनाया। पिकासो, पॉल जैसे जो यूरोपीय कलाकार है और उनको आधार बनाकर गणवाद, अभिव्यंजनावाद जैसे वादों की जो हमारे यहाँ पर एक धारणा देखने में आती है, यह भी काफ़ी आकर्षक है। यामिनी राय के चित्रों में सरल और शुद्ध रंगों का प्रयोग किया गया है। आकार भी सरल है, जैसा कि यहाँ पर एक चित्र में देखा जाता है। लाल, पीला और हरा और साथ में सरल आकार, इस प्रकार के चित्र यामिनी राय के कार्य में देखे जाते हैं। इसके अतिरिक्त एक और कलाकार जिसका नाम है अमृता शेरगिल, जिसके बारे में मैंने पहले थोड़ा सा इशारा कर दिया था पिछले पार्ट में, जो हंगेरियन और भारतीय कलाकार का मिश्रित रूप है, जो अर्ध हंगेरियन है और अर्ध भारतीय। क्यों? क्योंकि वह भारतीय मूल की है, उनके पिता भारत से वहां जाकर बस गए थे। ये महिला कलाकार है जिसका जन्म 1913 में हुआ, 1941 में जिसकी मृत्यु हो गई। इनका जीवन बहुत ही छोटा था, लेकिन 30 साल की उम्र में इन्होंने काफ़ी अच्छा कार्य कर दिया था। हमने पिछली बार तक पढ़ा था कि राजा रवि वर्मा भारत में तेल चित्रण का प्रयोग करने वाले पहले कलाकार थे। ऐसे में अमृता शेरगिल के बारे में कहा जाए तो अमृता शेरगिल हंगरी बुडापेस्ट से आई थी और भारतीय कला और भारतीय विषयों से प्रेरित हुई थी। उन्होंने इसे आधार बनाया, लेकिन तेल चित्रण तकनीक को अपनाया। फिर प्रश्न आता है कि अमृता शेरगिल ने किस माध्यम में काम किया है, तो तेल चित्रण में। पहले राजा रवि वर्मा ने भी काम किया है। राजा रवि वर्मा तेल चित्रण में काम करने वाले पहले भारतीय कलाकार हैं। अमृता शेरगिल जब 1913 में पैदा हुई थी तब राजा रवि वर्मा की पहले ही मृत्यु हो चुकी थी 1906 में। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि काफ़ी अंतर है दोनों कलाकारों की उम्र में। इसके अलावा यदि हम देखते हैं तो अनेक ऐसे कलाकार हैं जो भारतीय आधुनिक विचारधारा और राजनीतिक कला के साथ में अपना विशेष योगदान देते हैं। जैसे बंगाल में अकाल पड़ा तो ऐसे में अनेक कलाकारों ने इसे अपने चित्र एवं मूर्तियों के माध्यम से उकेरा। एक मूर्तिकार जिनका नाम प्रदोष दास गुप्ता है, उन्होंने 1943 में 1943 में कुछ युवा कलाकारों को एक साथ इकट्ठा किया और कलकत्ता समूह का गठन किया। निरोध मजुमदार, परितोष सेन, गोपाल घोष, रथिन मैत्रा जैसे जो यहाँ पर कलाकार थे वह जुड़े। कलकत्ता समूह 1943, प्रदोष दास गुप्ता, हमको याद रखना है। प्रदोष दास गुप्ता ने 1943 में कलकत्ता समूह का गठन किया और कुछ कलाकार जैसे परितोष सेन, निरोध मजुमदार, गोपाल घोष और रथिन मित्रा जैसे कलाकारों को मिलाकर समूह बनाया। उनका एक कहना था कि समूह एक ऐसी कला में विश्वास करता है जो चरित्र में सार्वभौमिकता रखता है और पुराने मूल्यों से मुक्त है। इन्हें बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट पसंद नहीं थी क्योंकि यह शैली बहुत भाविक थी, अतीत में भी अधिक रुचि रखती थी। वे चाहते थे कि चित्र और मूर्ति अपने समय के ही साक्षी हो, मतलब कि वर्तमान को प्रदर्शित करते हो। उन्होंने जो विवरणों की पद्धति है उसको त्यागा, दृश्य व्यक्ति को सरल बनाया और कला के तत्वों, सामग्री, सतह, रूप, रंग, छाया, पोत आदि पर अधिक बल दिया। एक और कलाकार हैं पी वी जानकीराम गणेश, इनकी कृति है और इन्होंने धातु की चद्दरों पर काम किया है। पी वी जानकीराम गणेश, जिनके बारे में कहा जाता है कि इन्होंने धातु की चद्दरों पर काम किया है। तो ऐसे में यहाँ पर जो बातें देखने को आती है वह है कि जीवन की यथार्थता, समाज की यथार्थता को यहाँ पर परिलक्षित किया गया है।
आगे देखते हैं तो चित्त प्रसाद और सोमनाथ होर जैसे कलाकार सामने आते हैं जो प्रिंट मेकर है। और चित्त प्रसाद ने एचिंग, लिनोकट, शिला मुद्रण जैसे जो कार्य है उनमें अपना ध्यान दिया। और इनकी जो बंगाल के अकाल से प्रभावित बातें हैं उसको इनकी कृतियों में देखा जा सकता है। जैसा कि यहाँ पर एक दे रखा है भूखा बंगाल, जिसमें एक कृति है जिसको भूखा सोए हुए दिखाया जा सकता है, पीछे झोपड़ी बनी हुई है। तो ये चित्त प्रसाद की एक कृति है जो वर्तमान में दिल्ली आर्ट गैलरी नई दिल्ली में देखी जा सकती है। इसके अलावा यहाँ पर एम एफ हुसैन की एक किसान परिवार कृति है जो कि 1940 में बनी है। यह जो एम एफ हुसैन है जिनका पूरा नाम है मकबूल फिदा हुसैन, अब इनका समय क्या है तो 1946 में द प्रोग्रेसिव्स नामक एक समूह का गठन मुंबई में किया गया। द प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप कहा जाता है जिसे पेग, उसका गठन 1946 में बॉम्बे में किया गया और M F Husain, K H Ara, S H Bakre, H A Gade, S H Raza नामक कलाकार इसमें जुड़े हुए थे। हुसैन, आरा, बाकरे, गाड़े, रजा। और इसको निर्माण करने वाले मुख्य नेता फ्रांसिस न्यूटन सुजा थे। देखो, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप को किसने गठन किया? सुजा ने। इसके पहले कलकत्ता समूह का नाम आया था, किसने गठन किया? प्रदोष दास गुप्ता ने। ठीक है, हमको ध्यान रखना है। सुजा ने भी बात की कि कला में आधुनिकता होनी चाहिए, सौंदर्य होना चाहिए, कला में ऐसे मानक होने चाहिए जो वर्तमान की जो चुनौतियां हैं उनसे सामना कर सके। आधुनिक शैली की बात की गई है। ऐसे में एम एफ हुसैन के जो चित्र है उसमें तो ब्रशों का स्ट्रोक देखा भी जा सकता है। तो ऐसे में हुसैन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम भी कमाया। यहाँ पर देख सकते हैं हुसैन की एक कृति जो कि 1960 में चित्रित है और राष्ट्रीय संग्रहालय, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। इसके अलावा अमूर्तन की भी बात करते हैं तो हमने वहाँ पर ऊपर नाम लिया था, देखो यहाँ पर नाम लिया हमने सुजा, हुसैन, आरा, बाकरे, गाड़े और रजा। इसी रजा का नाम अब यहाँ पर भी आएगा।
हुसैन आकृति मूलक कलाकार थे तो रजा अमूर्तवादी कलाकार थे। इनके रंगों का प्रयोग भी चटक है, कोमल है, एक वर्णीय है। यहाँ पर हम देखेंगे चित्र एस एच रजा का, माँ इसका नाम है। और रजा के चित्रों में बिंदु का प्रयोग बहुत देखा जा सकता है। यहाँ पर भी एक बिंदु बना हुआ है, देख सकते हो इस चित्र को। तो ये जो प्रयोग है बिंदु का, वह काफी देखा जा सकता है। इसके अलावा गायतोंडे, अकबर पद्मसी, श्यावश चावड़ा, एस चावड़ा जिसे कहा जाता है, के के हेब्बार, कांटिगेरी कृष्णमूर्ति हेब्बार, तैयब मेहता, कृष्ण खन्ना जैसे कलाकार भी प्रमुख हैं। इसके अलावा मूर्तिकार जैसे पीलो पिचकानवाला, कृष्ण रेड्डी जो कि प्रिंट मेकर है, कृष्णा रेड्डी आदि भी प्रमुख हैं। मतलब कि हम जब देखते हैं तो 1960-70 के दशक में भारत में चित्रकला, छापाकला, मूर्तिकला जैसी जो बातें हैं उसमें एक विशेष बदलाव आया। इसके अलावा के सी एस पणिक्कर ने चोल कला मंडल नामक एक गाँव की स्थापना की मद्रास में, जो कि अपनी तरह का भारत में पहला गाँव था, कला गाँव। तमिल संस्कृत लिपियों, फर्श की सजावट, ग्रामीण शिल्प के कलात्मक रूपांकनों को भी यहाँ पर बताने का प्रयास किया गया है। मतलब कि इस समय में भारत में बहुत सारा इस तरीके का काम हुआ है जो पहले तक नहीं हुआ। चोल कला मंडल की स्थापना किसने की? के सी एस पणिक्कर ने। कहाँ की? मद्रास में की। इसके अलावा जब भारत में विदेशी जो आंदोलन चल रहे, गंधवाद, अभिव्यंजनावाद, अमूर्तन आदि से प्रभावित था, स्वदेशीवाद से प्रभावित था, तो इतने सारे एक साथ आने से तनाव भी बढ़ा, लेकिन एक नवीनता भी आई। अब यहाँ पर एक और नाम आता है अमरनाथ सहगल का। अमरनाथ सहगल मूर्तिकार है। इन्होंने क्राइस्ट अनहर्ड नामक एक कृति का निर्माण किया है। एक और कलाकार मृणालिनी मुखर्जी, जिन्होंने सुतली और रेशों से बनाए हैं और ऐसी मूर्तियां जो सुतली और रेशों से बनी हुई है, रस्सियों से बनी हुई है, और इसी प्रकार की एक रचना का नाम है वनश्री। इसके अतिरिक्त हम जब देखते हैं तो वीरेन डे, जी are Santosh, के सी एस पनिक्कर जैसे कलाकार तंत्रवादी कला। अब यहाँ पर एक चित्र देख सकते हैं, जो हम तंत्र की बात करते हैं या ये, तो उस तरीके का एक चित्र है जो कि वीरेन डे ने बना, जी आर संतोष ने बनाया है उन्नीस सौ सत्तर में और आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। एक और चित्र के सी एस पनिक्कर का the dog, जो कि राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय में संग्रहित है। इसमें रेखा, चिन्ह आदि का प्रयोग किया गया है।
इसके अतिरिक्त नवतांत्रिक कला के जो बात की गई है उसमें हिप्पी आंदोलन की बात भी, पश्चिम में हिप्पी आंदोलन भी आता है तो उसका भी प्रभाव देखने को मिलता है। और वीरेन डे, जी आर संतोष के चित्र अब भी हमने ऊपर देखे ही हैं, ये अपने आप में आकर्षक हैं। इसके अलावा संकलनवाद, जिसमें कई स्रोतों से कलाकार ने अपने विचारों का संकलन किया, जैसे रामकुमार, सतीश गुजराल, ए रामचंद्रन और मीरा मुखर्जी जैसे कलाकारों का नाम आता है। बॉम्बे प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप ऊपर पढ़ ही चुके हैं, जिसकी स्थापना 1946 में हुई। इसके अलावा जे स्वामीनाथन, जिन्होंने उन्नीस में एक ग्रुप बनाया जिसका नाम है समूह 1890। इसके पीछे कहानी ये है कि समूह 1890 जो है वह जहाँ मीटिंग हुई थी और वहाँ मकान का जो नंबर था उस आधार पर समूह 1890 इसका नाम रख दिया गया। इन्होंने भी किसी भी विचारधारा से मुक्त होने का दावा किया और वर्तमान की ओर आने की बात की गई है और नए सामग्रियों का चित्रण में प्रयोग की बात की है। इसके अलावा गुल मोहम्मद शेख, ज्योति भट्ट, अंबादास, जयराम पटेल, मूर्तिकारों की बात करें तो राघव कनेरिया, हिम्मत शाह जैसे कलाकार सामने आते हैं। यदि हम भारतीय कला की बात करते हैं तो शुरुआती कलाकार में गगनेंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर, अमृता शेरगिल, यामिनी राय, नंदलाल बसु आदि प्रमुख है, जिन्होंने आधुनिक कला को एक नया आयाम दिया। बंगाल के आसपास की बात करते हैं तो चित्त प्रसाद अपना एक विशिष्ट प्रभाव छोड़ते हैं। इसके अलावा प्रदोष दास गुप्ता ने भारत के अंतर्गत कलकत्ता में कलकत्ता समूह की स्थापना की, जिसमें परितोष सेन, निरोध मजुमदार जैसे अन्य कलाकार भी शामिल थे। इसके अलावा यदि हम देखते हैं तो मुंबई में Bombay progressive artist group PAG की स्थापना होती है, जिसे सूजा ने की। फिर सूजा के अलावा रजा, हुसैन, गाड़े, बाकरे, आरा जैसे कलाकार आते हैं। कुल छह कलाकारों ने मिलकर किया, तो यह हम देख सकते हैं। लेकिन हमको फिर भी ये ध्यान रखना चाहिए कि भारत पर इस समय में पश्चिमी कला का काफ़ी प्रभाव देखने को मिलता है। इसके अतिरिक्त Francis Newton Souza, J Swaminathan, Amarnath Sehgal, Meera Mukherjee, Mrinalini Mukherjee जैसे अनेक कलाकार यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इन सभी के नाम हम याद रख सकते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर, जामिनी राय, अमृता शेरगिल के अलावा भी राम किंकर बेज और विनोद बिहारी मुखर्जी ऐसे कलाकार हैं जिन्हें आधुनिक भारतीय कला के अंतर्गत महत्वपूर्ण रूप से याद रखा जाता है। विनोद बिहारी मुखर्जी का हमने संत वाला चित्र दे रखा है, मध्यकालीन संत, जो कि भित्ति चित्र है, और राम किंकर बेज का संथाल फैमिली हमने देखा था। अब यहाँ पर हम इस पाठ के चित्र देखेंगे तो चित्र देखते हैं, आइए।
यहाँ पर एक चित्र है गगनेंद्र नाथ टैगोर का, गंधवादी चित्र, जिसे मैंने कहा, और यह 1925 में बनाया गया है, विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता में संग्रहित है। इसके अलावा एक और चित्र जो कि अवनी, हाँ, रविंद्रनाथ टैगोर का है। रविंद्रनाथ टैगोर का डूडल जो कि 1920 में बनाया गया है, विश्व भारती शांति निकेतन में संग्रहित है। एक और चित्र यामिनी राय द्वारा बना हुआ है, लाल रंग, प्राथमिक रंग का प्रयोग। देखो घोड़ा बनाया है जिसका आकार भी सरल है, इस प्रकार का चित्र यहाँ पर देखा जा सकता है। इसका शीर्षक है ब्लैक हॉर्स। एक और चित्र जिसका नाम है ट्विंस ब्रॉन्ज, जुड़वा कांस्य, प्रदोष दास गुप्ता द्वारा बनाया गया 1973 में, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। यह वही प्रदोष दास गुप्ता है जिन्होंने कलकत्ता समूह की स्थापना में अपना योगदान दिया। एक और कृति चित्त प्रसाद की, जो कि 1943 में बनी है और बंगाल में अकाल पड़ा था उसके आसपास की कृति है और जिसका नाम है हंग्री बंगाल, मतलब कि भूखा बंगाल, दिल्ली आर्ट गैलरी नई दिल्ली में संग्रहित है। एम एफ हुसैन की एक कृति किसान परिवार जो कि 1940 में बनाई गई है, आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। इसके अलावा एस एच रजा की एक कृति है माँ, जो कि उन्नीस सौ बहत्तर में बनी है और इसमें रजा द्वारा बिंदु का प्रयोग किया गया वह देखा जा सकता है। एक और कृति जी आर संतोष की, जिन्हें तंत्रवादी कलाकार के मतलब तंत्र की तरह ज्यामितीय आकारों का प्रयोग किया गया है, शीर्षकहीन कृति है, उन्नीस सौ सत्तर में बनी है और राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। के सी एस पनिक्कर की एक और कृति जिसका नाम है the dog कुत्ता, उन्नीस सौ तिहत्तर में राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। इसके अतिरिक्त अब कुछ ऐसी कृतियाँ आएंगी जो हम देख सकते हैं नवीन कला आकृतियाँ और 1980 के दशक की आधुनिक कला के रूप में। यहाँ पर के जी सुब्रमण्यम, गुल मोहम्मद शेख, भूपेन खक्कर जो कि बड़ौदा के कलाकार हैं, उनका भी प्रमुख योगदान हो जाता है। यह आज़ादी के बाद की बात है, उन्नीस सौ सत्तर के दशक के बाद की बात है, जब भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ और विभाजन हो चुका था, बांग्लादेश भी बना। इसके अलावा यहाँ पर पश्चिम बंगाल के कलाकार जोगेन चौधरी, विकास भट्टाचार्य, गणेश पाइन आदि का नाम भी आता है। अब यहाँ पर ज्योति भट्ट की देवी कृति, लक्ष्मण गौड़ की man women and tree, Anupam Sood की ऑफ वॉल्स जैसे छापा चित्र भी महत्वपूर्ण हैं। यहाँ पर एक कृति दे रखी है जो गुल मोहम्मद शेख की है, सिटी फॉर सेल, बिक्री के लिए शहर, उन्नीस सौ चौरासी में बनाई गई है, विक्टोरिया और अल्बर्ट संग्रहालय लंदन में संग्रहित है।
1980 के दशक में बड़ौदा स्कूल एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में सामने आता है और यहाँ से निकले हुए कलाकार या यहाँ के कलाकार अपना एक विशिष्ट पहचान या स्तर सामने लाते हैं। गुल मोहम्मद शेख इन्हीं में से एक है और उनकी एक कृति यहाँ पर बताई गई है, सिटी फॉर सेल। इसके अलावा इटली के लोरेंजी बंधुओं ने भी यहाँ पर प्रेरणा दी। के जी सुब्रमण्यम, कलपति गणपति सुब्रमण्यम पूरा नाम है, जो कि बड़ौदा स्कूल के संस्थापक थे, वह भी महत्वपूर्ण है। इन्होंने शांति निकेतन में अध्ययन किया था और विनोद बिहारी मुखर्जी, रामकिंकर बेज आदि से शिक्षा ली थी, जिसका प्रभाव बाद में बड़ौदा में भी देखने को मिलता है। सैंड कास्टिंग की तकनीक से वे प्रभावित थे, जो कि स्थानीय राजस्थानी कलाकारों को ज्ञात थी। उन्होंने सैंड कास्टिंग की तकनीक को भी सीखा और बड़े पैमाने पर उभारयुक्त मूर्तियाँ बनाने का कार्य भी किया। इसके अतिरिक्त एक और कृति है, प्लेस फॉर पीपल, 1981 में बनाई गई कृति। कला का ऐसा सार्वजनिक प्रदर्शन प्लेस फॉर पीपल नामक 1981 की एक ऐतिहासिक प्रदर्शनी में भी देखा जा सकता है। अब इसमें क्या हुआ, छह कलाकार थे, भूपेन खक्कर, गुलाम शेख, विवान सुंदरम, नलिनी मालिनी, सुधीर पटवर्धन, जोगेंद्र चौधरी। अब इन्होंने मिलकर भारत में प्लेस फॉर पीपुल नामक एक ऐतिहासिक प्रदर्शनी का मंचन किया या ऐतिहासिक प्रदर्शनी लगाई। अब इसमें भूपेन खक्कर और गुलाम शेख बड़ौदा से जुड़े हुए कलाकार हैं। यहाँ पर एक और कलाकृति देख सकते हैं, के जी सुब्रमण्यम की तीन पौराणिक देवियाँ, जो कि 1988 में बनी हुई है और कला भवन शांति निकेतन पश्चिम बंगाल भारत में देखने को मिलती हैं। इसके अतिरिक्त जब हम देखते हैं तो यहाँ पर कुछ और नई बातें भी देखने को आती है। प्रथम दो कलाकार मतलब कि भूपेन खक्कर और गुलाम शेख बड़ौदा से थे और कला समीक्षक ने इसके बारे में लिखा है, गीता कपूर ने लिखा है कि अब तक हमने स्वयं कलाकारों द्वारा लिखे गए घोषणा पत्र देखे, लेकिन इस संदर्भ में कला समीक्षक की भूमिका यह समझाने के लिए महत्वपूर्ण थी कि कलाकार क्या व्यक्त करना चाहते हैं। भूपेन खक्कर ने स्थानीय नाई या एक गड़ी मरम्मत करने वाले को चित्रित किया या फिर समलैंगिक पुरुषों को और मध्यम वर्ग की नैतिकता को, मतलब स्थानीय जो लोग हैं या स्थानीय जनजीवन है उससे जुड़ी समस्याओं को अपने चित्रों में उकेरा है। भूपेन खक्कर ने बड़ौदा के कलाकार है और इन्होंने भी जो युवा चित्रकार विज्ञापन और फिल्म होर्डिंग्स, कैलेंडर आदि देखने को मिलते हैं, उनसे प्रेरणा लेते हुए फोटोग्राफिक आकृतियों का प्रयोग किया है।
यहाँ पर एक देखा जा सकता है भूपेन खक्कर की जो चित्र है, जिसमें गड़ी और एक आदमी बैठा हुआ है, गड़ी ठीक कर रहा है, मतलब कि गड़ी की दुकान जैसा दृश्य देखने को आते मिलता है। जनता वॉच रिपेयरिंग नाम है इसका, उन्नीस सौ बहत्तर में बनाई गई और निजी संग्रह में संग्रहित है, भारत में ही किसी व्यक्ति के पास हो सकती है। अब यह चित्र, इसके अलावा इन्होंने जल रंग की इस तकनीक में एक चित्र को छाया चित्र की शैली में बनाया है। इसके बाद आता है न्यू मीडिया आर्ट। तो न्यू मीडिया आर्ट मतलब क्या? तो न्यू मीडिया आर्ट मतलब कि जो फोटोग्राफिक तकनीक है उसका प्रभाव भी देखने को मिलता है और नई नई जो तकनीक है वह देखने को मिलती है। चित्र, मूर्ति, फोटोग्राफी, वीडियो, टेलीविज़न, इन सभी को यहाँ पर देखने को मिलता है। और यहाँ पर कांच के शोकेस में प्रदर्शित चित-, छाया चित्रों को, दीवार से लटकी मूर्तियों को और वीडियो को सभी को आपस में बताने का प्रयास किया और संस्थापन कला को सामने लाने का प्रयास किया, जिसे अंग्रेजी में बोलते हैं इंस्टॉलेशन आर्ट। नलिनी मालिनी और विवान सुंदरम इसके लिए प्रमुख है। नलिनी मालिनी मुंबई के हैं, विवान सुंदरम दिल्ली के हैं, तो इनको भी हम याद रखते हैं। न्यूयॉर्क में बापू नामक एक कृति जो कि प्रदर्शित की गई है और इसके अलावा अतुल डोडिया की एक है कृति जो कि बापू रेने ब्लॉक गैलरी न्यूयॉर्क में बताई गई है, तो इसको हम यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा फोटो रियलिज्म मतलब कि जिस प्रकार फोटो में यथार्थवादी दिखता है वैसा दिखाने का प्रयास किया गया है। कालांतर में जैसे जैसे कला के सरोकार बदले, कला का रूप बदला, तो कला को संग्रह करने के लिए भी प्रयास किए गए हैं। तो ये सब बातें यहाँ पर देखने को मिलती है। इसके अलावा एक प्रोजेक्ट भी चलाया जा रहा है जो कि राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय द्वारा है, जो कलाकृतियों को संग्रहित करने, इन्हें आगे बढ़ाने पर भी ध्यान देती है। अब यहाँ पर मध्यकालीन संतों का जीवन, विनोद बिहारी मुखर्जी की कृति जो कि हिंदी भवन में संग्रहित है, उसे हम यहाँ देख सकते हैं। ये भित्ति चित्र है मध्यकालीन संतों का जीवन। आगे चलते हैं एक और चित्र की ओर। Mother Teresa M F Husain की कृति है जो 1980 में बनाई गई है, जिसमें मदर टेरेसा को बनाया गया है, जिसमें चेहरे तो नहीं दिखाई दे रहे, लेकिन माँ की गोद में एक युवक लेटा हुआ है। यह पिएटा जैसा ही एक दृश्य है। पिएटा जो कि काफ़ी प्रसिद्ध विषय है, तो उसके जैसा ही दृश्य है। इसके अतिरिक्त हल्दी ग्राइंडर मतलब कि हल्दी पीसने वाले, यह अमृता शेरगिल की कृति है। भारत की महिलाएँ सूखी हल्दी पीसने का कार्य कर रही है, इस तरीके का दृश्य यहाँ पर चित्रित किया गया है। ये चित्र भी देखो, इसमें रंगों का प्रयोग देखो, कैसे चमकदार रंगों का प्रयोग किया गया है। यह तेल रंग में बनी हुई कृति है। इसके अलावा फेरी टेल्स फ्रॉम पूर्व पल्ली, यह के जी सुब्रमण्यम द्वारा बनाई गई कृति है 1986 में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फेरी टेल्स, यहाँ पर एक कहानी है, स्टोरी जिसे कहा जाता है, तो उसी का अंकन देखने को मिलता है, जिसमें पेड़ पौधे, अजीब सी आकृतियाँ, पशु, सूर्य आदि सभी चित्रण देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त वहला पोल कृष्णा रेड्डी का छापा चित्रण है, यह काफ़ी प्रसिद्ध है, उन्नीस सौ सड़सठ में बनाया गया है। अब इसमें नीले रंग की विभिन्न तानों को बनाया गया है। काफ़ी आकर्षक कृति जिसमें एक सशक्त जाल बना हुआ है और यह नई तकनीक, छापा चित्रण तकनीक जो है उससे बना हुआ है। और इन्होंने एक प्रसिद्ध छापा चित्रकार स्टेनले विलियम हेटर के साथ एटेलियर सत्रह नामक प्रसिद्ध स्टूडियो का विकास भी किया था, जिसे विस्कोसिटी प्रिंटिंग के लिए जाना जाता है, जिसमें एक धातु की मुद्रण प्लेट पर अलग-अलग रंग का प्रयोग कर प्रिंट निकाली गई है। इस तरीके का यह है। इसके अतिरिक्त चिल्ड्रन, चिल्ड्रन जो है सोमनाथ होर की ग्राफिक प्रिंट है, एचिंग माध्यम में बनी हुई है, आप देख सकते हैं, जिसमें बच्चों को दिखाया गया है, ब्लैक एंड वाइट है। इसके अलावा सोमनाथ होर की अन्य कृतियाँ Peasants meeting, wounded animal, the wild, the child, mother and child, mourners and the unclad beggar family जैसी अनेक कृतियाँ यहाँ पर देखने को मिलती हैं। एक और कृति जिसका नाम है देती, देवी, जो कि ज्योति भट्ट की है और यह भी छापा है, एचिंग है, एचिंग मतलब प्रिंट, यहाँ पर देख सकते हैं देवी। इसके अलावा हम आगे चले तो ऑफ वॉल्स, यह भी एक छापा है अनुपम सूद का, जिसे कि जिंक प्लेट पर बनाया गया है। काफ़ी आकर्षक है और रियल जैसा दिख रहा है, मान लो कि फोटो है, तो यह भी काफ़ी आकर्षक है, जिसमें आप अनुपम सूद ने गरीबों के दुख, विषाद, दरिद्रता आदि को बताने का प्रयास किया है। एक और चित्र rural south Indian man women, अब यह भी छापा चित्र है, लक्ष्मा गौड़ द्वारा बनाया गया है। आप इधर देख सकते हैं पेड़ के नीचे बैठे हुए ग्रामीण लोग बनाए गए हैं। तो इस तरीके का दृश्य जिसमें कृषक पुरुषों को दिखाया गया है। अगला है triumph of labour, Devi Prasad Rai की चौधरी है और कांस्य में बनी हुई है। चेन्नई के मरीना तट पर इसको स्थापित किया गया है। हम यहाँ पर देख सकते हैं ट्रम्प ऑफ लेबर। इसके अलावा संथाल फैमिली, जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, राम किंकर बेज द्वारा बनाई गई है, सीमेंट और कंक्रीट में बनाई गई है उन्नीस सौ सैंतीस में।
यह वर्तमान में शांति निकेतन में देखी जा सकती है। इसके अतिरिक्त क्राइज अनहर्ड अमरनाथ सहगल की कृति, यह धातु माध्यम में बनी हुई है। इसके अलावा गणेश पी वी जानकी राम की है, यहाँ पर देखे जा सकते हैं। धातु माध्यम में बनी हुई तांबे की धातु शीट चद्दर का उपयोग करके बनाई गई है। एक और कृति वनश्री, जो कि रस्सियों से बनी हुई है, जैसा कि हमने पहले कहा था, मृणालिनी मुखर्जी की यह कृति है जिसे उन्नीस सौ चौरानवे में बनाया गया है रस्सी से। हम एक एक कृति का बाद में विवेचन भी देखेंगे। आप सभी ने सुना, इसके लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे नई जानकारियों के साथ। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें ताकि नए नोटिफिकेशंस प्राप्त कर सकें।